नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर। मैं देवांशु सिंह आज लेकर आया हूं आप सबों के लिए भारत के कुछ प्रमुख दार्शनिक स्थल। आज हम लोग चर्चा करेंगे भारत के कुछ प्रमुख दार्शनिक स्थल के बारे में। आइए देखते हैं भारत के कुछ प्रमुख दार्शनिक स्थल जिस पे आज हम लोग चर्चा करेंगे। हमारा पहला दार्शनिक स्थल है स्वर्ण मंदिर। स्वर्ण मंदिर स्वर्ण मंदिर पंजाब के अमृतसर में स्थित है। पंजाब स्थित अमृतसर में है। कई बार प्रतियोगिता परीक्षा में पूछी भी जाती है कि स्वर्ण मंदिर कहाँ है, तो स्वर्ण मंदिर अमृतसर में स्थित है। इस गुरुद्वारे का बाहरी हिस्सा जो है वह सोने का बना हुआ है, इसीलिए इसे स्वर्ण मंदिर भी कहा जाता है। यह करीब 400 साल पुराना गुरुद्वारा है जिसका निर्माण 1600 ईस्वी में गुरु अर्जुन देव द्वारा किया गया था। अब देखिए कि स्वर्ण मंदिर से कितने सारे क्वेश्चन निकल कर आ रहे हैं जो कि प्रतियोगिता परीक्षा में पूछे जाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, स्वर्ण मंदिर कहाँ है? तो स्वर्ण मंदिर अमृतसर में है, अमृतसर में है। सबसे पहला क्वेश्चन, स्वर्ण मंदिर कहाँ है? तो स्वर्ण मंदिर अमृतसर में स्थित है। इसके बाद जो है इससे दूसरा क्वेश्चन यह बनता है कि इसे स्वर्ण मंदिर, स्वर्ण मंदिर को स्वर्ण मंदिर क्यों कहा जाता है? इसका उत्तर हो जाएगा, इसका जो बाहरी हिस्सा है वह सोने का बना हुआ है। किस चीज का बना हुआ है? सोने का बना हुआ है इसका बाहरी हिस्सा। फिर इसके बाद इस, इस, इसी से तीसरा क्वेश्चन और आता है कि यह मंदिर कितने साल पुराना है? तो यह करीब करीब 400 साल पुराना यह मंदिर है। फिर एक और क्वेश्चन इससे बन के आ रहा है कि इसकी स्थापना किसने किया? तो इसकी स्थापना गुरु अर्जुन देव द्वारा, गुरु अर्जुन देव द्वारा इसकी स्थापना की गई। तो स्वर्ण मंदिर कहाँ पे है? अमृतसर में है। इस गुरुद्वारे का जो बाहरी हिस्सा है वह सोने का बना हुआ है। यह 400 साल पुराना गुरु अर्जुन देव जी द्वारा इसे स्थापित किया गया। देखते हैं अब हमारा जो दूसरा दार्शनिक स्थल है भारत का, वह है निशात बाग। निशात बाग, निशात का शाब्दिक अर्थ होता है, निशात का शाब्दिक अर्थ होता है खुशी। निषाद का एक्चुअली निषाद जो है यह एक उर्दू वर्ड है जिसका कि हिंदी में मतलब होता है खुशी। निशात बाग जो है, निशात बाग जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर के पास डल झील में स्थित है। निशात बाग, इसका नाम मुगल बाग था जो कि बाद में निशात बाग कर दिया गया। निशात का अर्थ होता है खुशी, इसीलिए इसे खुशियों का बाग यानी निशात बाग कहा जाता है। अभी मैंने आप लोगों को बताया कि निशात जो है, निशात क्या है, उर्दू वर्ड है। निशात उर्दू वर्ड है। निशात का मतलब होता है खुशी। निशात का हिंदी मतलब क्या हो गया, खुशी। तो निशात कहाँ, अब देखिए इससे क्वेश्चन क्या-क्या बन के आ रही हैं। इससे इसका जो पहला क्वेश्चन बन के आ रहा है कि निशात बाग कहाँ स्थित है, तो निशात बाग जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में, जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में डल झील, डल झील, डल झील के में स्थित है। ठीक है, इसे मुगलों का बाग भी कहा जाता है। अब, अब देखिए, मुगलों का बाग जब भी आता है तो इससे यह तात्पर्य होता है कि इसका जो, इसे जो बनवाया गया था यह कब बनवाया गया था, तो मुगल काल में इसे बनवाया गया था। मुगल काल में इसे बनवाया गया था, इसीलिए इसे मुगलों का बाग, मुगलों का बाग कहा जाता है। निशात बाग को मुगलों का बाग भी कहा जाता है। देखिए इससे दो क्वेश्चन आ रहे हैं। सबसे पहला तो निशात बाग कहाँ है, तो जम्मू कश्मीर के डल झील में स्थित है। इसे, इसकी स्थापना किस काल में हुई थी, तो मुगल काल में इसे बनवाया गया था, इसीलिए इस बाग को मुगलों का बाग भी कहा जाता है। याद रहेगा आप लोगों को कि निशात बाग क्या है, तो निशात बाग एक बगीचा है, ठीक है, जो कि जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में जो डल झील है उसके पास यह बाग स्थित है, जो कि निशात बाग के नाम से विख्यात है। पहले इसका नाम मुगलों का बाग था, जो कि बाद में बदल के इसे निशात बाग कर दिया गया। और इसकी स्थापना कब हुई, तो मुगल काल में इसकी स्थापना हुई थी। बढ़ते हमारे अगले दार्शनिक स्थल की ओर। तो हमारा अगला दार्शनिक स्थल है वह है एलोरा की गुफा। एलोरा की गुफा, एलोरा की गुफा महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद में स्थित है। कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद में स्थित है।
ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन पे, कई बार क्वेश्चन आए हुए हैं, ये चीज़ प्रतियोगिता परीक्षा में पूछी हुई है कि एलोरा का गुफा कहाँ है। तो एलोरा का गुफा महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद में स्थित है। इसका निर्माण राष्ट्रकूट वंश के द्वारा किया गया था। इस गुफा में कुल चौंतीस गुफा है, जिसमें पंद्रह बौद्ध धर्म, सत्रह हिंदू धर्म और पांच जैन धर्म की गुफा है। मतलब राष्ट्र राष्ट्रकूट वंश के दौरान राष्ट्रकूट वंश के दौरान रा, राष्ट्रकूट वंश के दौरान जब ये गुफा बनाई गई थी तो इसका मुख्य आधार यह था कि सभी धर्मों के लोगों को सभी धर्मों के लोगों को एक साथ लेकर सम्मिलित कर चलना इसका इस गुफा को बनाने का मुख्य कारण था। जिसमें कि देख लीजिए, जिसमें टोटल कितने गु, कितने गुफा है? चौंतीस गुफा है। चौंतीस गुफा में पंद्रह बौद्ध धर्म, सत्रह हिंदू धर्म और पांच जैन धर्म की गुफाएं अभी भी स्थित हैं। तो परि देख लीजिए एलोरा की गुफा कहाँ है? महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद में स्थित है। इसका निर्माण कब हुआ था? तो राष्ट्रकूट वंश के दौरान इसका निर्माण हुआ था। इसमें कुल कितने गुफा हैं? तो चौंतीस गुफा है, जिसमें सत्रह हिंदू धर्म, पांच जैन धर्म और पंद्रह बौद्ध धर्म की गुफाएं हैं। बढ़ते हमारे अगले दार्शनिक स्थल की ओर। हमारा अगला दार्शनिक स्थल है हवामहल। अक्सर जानते हैं लोग कि हवामहल कहाँ स्थित है। तो हवामहल राजस्थान की राजधानी जयपुर में स्थित है, जो कि पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, पिंक सिटी, भारत का पिंक सिटी किसे कहा जाता है? पिंक सिटी 2014 में दो हज़ार, 2014 के एसएससी जीडी, एसएससी जीडी के प्री में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि पिंक सिटी, भारत का पिंक सिटी क्या है। तो ये याद रखिएगा आप लोग कि भारत का पिंक सिटी जयपुर को कहा जाता है। भारत का पिंक सिटी किसको कहा जाता है? जयपुर को। तो हवामहल जो है राजस्थान की राजधानी जयपुर में स्थित है, जो कि पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है। इसका निर्माण सवाई प्रताप सिंह के द्वारा सन 1799 ईस्वी में किया गया था। इसमें कुल 935 छोटे छोटे खिड़की है, जिसे झरोखा कहा जाता है।
इस खिड़कियों से जब हवा अंदर आती है तो वहाँ का वातावरण ठंडा हो जाता है, चाहे वो गर्मी हो। इसका मतलब यह है कि इसमें जो बनाई गई खिड़कियां हैं, हवामहल में जो बनाई हुई खिड़कियां हैं, छोटी-छोटी खिड़कियां हैं, जब उससे हवा प्रवेश करती है, एक तरफ से दूसरी तरफ जब हवा प्रवेश करती है तो यह एक एयर कंडीशन फ्लो बनाती है। मतलब कि हवा का जो प्रवेश है और हवा का निक-, निकलने का, दोनों का एक साथ जब होता है तो उस जगह का जो टेम्परेचर है, उस जगह का जो वातावरण है वह ठंडा हो जाता है। ठीक है, तो अब देखिए कि जो है हम लोग देखते हैं इससे क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि इससे क्वेश्चन हमारा क्या-क्या बन रहा है। सबसे पहला क्वेश्चन ये बन रहा है कि हवामहल कहाँ स्थित है? तो इसका उत्तर होगा जयपुर में स्थित है। अब पिंक सिटी, जयपुर को पिंक सिटी कहा जाता है। यह दूसरा क्वेश्चन बन जाएगा कि जयपुर को ही पिंक सिटी कहा जाता है। ठीक है, हवामहल का निर्माण, हवामहल का निर्माण किसने और कब करवाया? ये देखिए, इसको, इसमें तीसरा भी क्वेश्चन आपका आ रहा है कि हवामहल का निर्माण सवाई प्रताप सिंह जी ने सन 1799 ईस्वी में करवाया था। ये तीन क्वेश्चन आपके इसमें से, हवामहल में से तीन क्वेश्चन आ सकते हैं। पहला, हवामहल कहाँ स्थित है? जयपुर में। दूसरा, पिंक सिटी के नाम से कौन जाना जाता है? तो जयपुर जाना जाता है। तीसरा, इसका निर्माण किसने करवाया था? तो सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था। और इसका निर्माण कब हुआ था? तो 1799 ईस्वी में इसका निर्माण हुआ था। तो देख लीजिए, हवामहल से हमारे पास चार क्वेश्चन बन के आ रहे हैं। तो यह था हमारा हवामहल। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला जो दार्शनिक स्थल है वह है मीनाक्षी मंदिर। क्या है? मीनाक्षी मंदिर। देखते हैं मीनाक्षी मंदिर के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं कि मीनाक्षी मंदिर तमिलनाडु राज्य के मदुरई नामक स्थान पर स्थित है। मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? तो तमिलनाडु राज्य के मदुरई नामक स्थान पर स्थित है। यह मंदिर भगवान शिव और पार्वती दोनों को समर्पित किया गया था। इसकी स्थापना पांड्य राजा के द्वारा 1700 शताब्दी में कराया गया था।
1700 ईस्वी में करवाया गया था। अब देखिए इससे क्या-क्या मीनाक्षी मंदिर से क्या-क्या क्वेश्चन निकल के आ रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, मीनाक्षी मंदिर किस राज्य में है? तो तमिलनाडु राज्य में। यह हमारा पहला क्वेश्चन बन के आ रहा है कि मीनाक्षी मंदिर किस राज्य में है, तो तमिलनाडु राज्य में। अब दूसरा क्वेश्चन फिर आ रहा है कि मीनाक्षी मंदिर तमिलनाडु के, तमिलनाडु राज्य के किस जगह पर स्थित है? तो मदुरई, मदुरई में स्थित है। फिर तीसरा क्वेश्चन यह आता है कि मीनाक्षी मंदिर को कब बनवाया गया था? तो 1700 में पांड्या राजा के द्वारा मीनाक्षी मंदिर का निर्माण कराया जाता है। यह था मीनाक्षी मंदिर से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आ सकते हैं हमारे प्रतियोगिता परीक्षा में। बढ़ते हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला जो दार्शनिक स्थल है वह है जमा मस्जिद। जमा मस्जिद बहुत ही महत्वपूर्ण दार्शनिक स्थल भारत के इतिहास में इसे माना गया है, क्योंकि यह जो मस्जिद है वह यह जो मस्जिद है वह शाहजहां के द्वारा इसका निर्माण करवाया जा गया था। इसका निर्माण शाहजहां के द्वारा 1680 ईस्वी में 1680 ईस्वी में इसका निर्माण करवाया गया था। जमा मस्जिद दिल्ली में स्थित है, ठीक है। यह भारत की यह भारत की सबसे बड़ी मस्जिद है। देखिए क्वेश्चन आता है कभी-कभी प्रतियोगिता परीक्षा में, कभी-कभी आ सकता है कि भारत की सबसे बड़ी मस्जिद कौन है, तो जामा मस्जिद है। आगे हम लोग बताएंगे, आपको बताएंगे कि इससे क्या-क्या क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। इसे बनवाने में कुल छः वर्ष लगे थे और इसका निर्माण जो है पत्थर और संगमरमर से हुआ है। जामा मस्जिद का जो पूर्वी गेट है, जामा मस्जिद का जो पूर्वी गेट है वह जो है वह सिर्फ शाहजहां के लिए खोला जाता था। बाकी जो पश्चिमी और उत्तरी द्वार है, बाकी जो पश्चिमी और उत्तरी द्वार है वह प्रजाओं के लिए रहता था। तो अब देखते हैं इससे क्या-क्या क्वेश्चन प्रतियोगिता परीक्षा के दृष्टिकोण से इससे में क्या-क्या क्वेश्चन आ सकते हैं जामा मस्जिद से। पहला क्वेश्चन, जामा मस्जिद कहाँ है? जामा मस्जिद दिल्ली में स्थित है। दूसरा क्वेश्चन, इसका निर्माण किसने करवाया? तो जामा मस्जिद का निर्माण शाहजहां के द्वारा हुआ था। फिर इसी से तीसरा क्वेश्चन आया है कि जामा मस्जिद का निर्माण कब हुआ? तो 1680 ईस्वी में हुआ था।
ये जमा मस्जिद से महत्वपूर्ण तीन क्वेश्चन आ सकते हैं प्रतियोगिता परीक्षा में, कई बार पूछी भी गए हैं, जैसे कि सैनिक स्कूल या फिर नवोदय या फिर एनडीए या फिर सीडीएस, इन सब में कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि छोटे क्वेश्चन होते हैं और विद्यार्थी मिस कर जाते हैं। तो इन सब छोटी-छोटी बातों पे आप लोग ध्यान देंगे ताकि आप लोगों का जो परीक्षा है वह बेहतर जाए। आइए बढ़ते हैं हमारे अगले दार्शनिक स्थल की ओर, वह है jal Mandir. jal Mandir देखते हैं। jal Mandir, jal Mandir सुनने से ही ऐसा लगता है कि यह मंदिर कहीं पे जल में स्थित होगी। तो जी हाँ, ये मंदिर जल में ही स्थित है। बता दूं मैं आप लोगों को कि जब आप लोग बिहार की राजधानी पटना से, बिहार की राजधानी पटना से झारखंड की राजधानी रांची जाएंगे तो उसी के जाने के क्रम में एक गांव आता है जिसका नाम है पावापुरी। उसी जगह पे पावापुरी में ही jal Mandir स्थित है। यह jal Mandir जो है वह मोक्ष की धरती बोध गया के पास स्थित है। इसका मतलब बोध गया और पावापुरी दोनों आसपास ही हैं। पावापुरी में jal Mandir स्थित है, लेकिन इसकी ये जो है मोक्ष की धरती बोध गया में स्थित है। सभी लोग आप लोग बोध गया से वाकिफ होंगे क्योंकि बोध गया जो है मोक्ष की धरती के नाम से जाना जाता है। यह मंदिर कमल तालाब के बीच में स्थित है जो कि मोक्ष मंदिर के नाम से विश्व भर में प्रसिद्ध है। तो आप लोग जान गए jal Mandir के बारे में। अब देखिए मैं आपको बताता हूँ कि प्रतियोगिता परीक्षा के दृष्टिकोण से इससे क्या-क्या सवाल पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहला सवाल कि jal Mandir कहाँ है? jal Mandir पावापुरी में स्थित है। दूसरा सवाल, भारत में मोक्ष की धरती किसे कहा जाता है? बोध गया। भारत में मोक्ष की धरती बोध गया को कहा जाता है। फिर से इसमें ही तीसरा सवाल, मोक्ष मंदिर, मोक्ष मंदिर के नाम से कौन सा मंदिर जाना जाता है? तो jal Mandir माना जाता है। तो इस jal Mandir से तीन सवाल सीधे पूछे जा सकते हैं कि jal Mandir कहाँ स्थित है? तो पावापुरी में स्थित है। भारत में मोक्ष की धरती किसे कहा जाता है? तो बोधगया को कहा जाता है। बिहार एसएससी का पूछा हुआ ये प्रश्न है।
बिहार एसएससी में यह पूछा गया प्रश्न है कि मोक्ष की धरती की, भारत में मोक्ष की धरती किसे कहा जाता है? तो बोध गया को कहा जाता है। मोक्ष मंदिर का दूसरा नाम क्या है? जल मंदिर। विश्व भर में जल मंदिर प्रसिद्ध है। तो ये थे हमारे जल मंदिर के। अब बढ़ते हैं हमारे अगले मंदिर की ओर, जो है जगन्नाथ मंदिर। जगन्नाथ मंदिर सभी लोग वाकिफ होंगे जगन्नाथ मंदिर से। जगन्नाथ मंदिर पुरी में स्थित है। जगन्नाथ मंदिर कहाँ स्थित है? पुरी में स्थित है। यह मंदिर भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है, जिसका निर्माण 1774 ईस्वी में राजा आनंद भीमदेव के द्वारा किया गया था। यहाँ हर साल जून और जुलाई महीने में 4 किलोमीटर लंबी रथ यात्रा निकाली जाती है। जगन्नाथ मंदिर, जगन्नाथ ही श्री कृष्ण जी का, श्री कृष्ण जी का दूसरा नाम जगन्नाथ है, जो कि कहाँ है? पुरी में स्थित है, पुरी में स्थित है। ठीक है। इस मंदिर का निर्माण आनंद भीमदेव, आनंद भीमदेव के द्वारा सत्रह ग्यारह सौ चौहत्तर ईस्वी में करवाई गई थी। और हर महीने, हर महीने कृष्णाष्टमी के अवसर पर यहाँ पर 4 किलोमीटर लंबी रथ यात्रा निकाली जाती है, जिसमें कि भगवान जगन्नाथ जी को, भगवान श्री कृष्ण जी को उनके गर्भगृह से निकालकर पूरे पुरी की दर्शन कराई जाती है। वहाँ के लोगों का यह मानना है कि भगवान हर साल अपने गर्भगृह से निकलकर सभी अपने श्रद्धालुओं को देखने के लिए साल में एक दिन निकलते हैं। इसीलिए उस दिन वहाँ पे चार किलोमीटर, लगभग 4 किलोमीटर लंबी रथ यात्रा निकाली जाती है। तो देखते हैं प्रतियोगिता परीक्षा के दृष्टिकोण से क्या-क्या महत्वपूर्ण क्वेश्चन इससे आ सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि जगन्नाथ मंदिर कहाँ स्थित है, ये हमारा पहला क्वेश्चन है। तो जगन्नाथ मंदिर पुरी में स्थित है। ठीक है। जगन्नाथ, जगन्नाथ जी का दूसरा नाम क्या है? श्री कृष्ण, श्री कृष्ण।
फिर इसमें तीसरा क्वेश्चन है, इस मंदिर का निर्माण किसने और कब करवाया? इस मंदिर का निर्माण आनंद भीमदेव ने सत्रह ग्यारह सौ चौहत्तर ईस्वी में करवाया था। यहाँ पर हर साल जून और जुलाई महीने में चार, लगभग चार किलोमीटर लंबी रथ यात्रा निकाली जाती है। अब देखिए रथ यात्रा, भारत में रथ यात्रा कब और कहाँ निकाली जाती है, ये भी एक क्वेश्चन हो सकता है आपके लिए कि भारत में रथ यात्रा कब और कहाँ निकाली जाती है। तो भारत में रथ यात्रा जगन्नाथ मंदिर पुरी में निकाली जाती है, पुरी में निकाली जाती है, जो कि जून और जुलाई महीने में, जून या जुलाई महीने में इसे निकाला जाता है। ये कोई फिक्स नहीं रहता है, वो हिंदू धर्म के कैलेंडर के हिसाब से कभी जून में होता है, कभी जुलाई में होता है। तो जून या जुलाई में इसका रथ यात्रा यहाँ पे निकाला जाता है। देखते हैं हमारे अगले जो दार्शनिक स्थल वह है गोलघर। गोलघर गोलघर बिहार की राजधानी पटना के पटना में गांधी मैदान के दक्षिणी छोर पर स्थित है गोलघर। इसे ब्रिटिश फौज के खाना भंडारण के लिए सत्रह सौ छियासी ईस्वी में वारेन हास्टिंग के दौरान बनाया गया था। इसकी कुल क्षमता एक लाख चालीस हजार टन है। यह कुल 125 मीटर चौड़ा और 29 मीटर ऊंचा है। इसकी ऊंचाई इतनी है कि ऊपर चढ़ने पर गंगा और संपूर्ण पटना का दर्शन किया जा सकता है। अब बताते हैं गोलघर का निर्माण क्यों करवाया गया था। तो सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में जब अकाल पड़ी थी, पूरे भारत में जब अकाल पड़ी थी, तो ब्रिटिश फौज की को खाना कम पड़ गया था। तो उसी के लिए ब्रिटिश फौज के लिए वॉरेन हास्टिंग्स ने वॉरेन हास्टिंग्स ने खाना भंडारण के लिए सत्रह सौ छियासी ईस्वी में गोलघर का निर्माण करवाया, जिसमें कि खाना का संग्रह किया जा सकता था। तो देखते हैं प्रतियोगिता परीक्षा के दृष्टिकोण से इससे क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। तो पहला, गोलघर कहाँ है? तो गोलघर पटना में स्थित है।
दूसरा, गोलघर किसके द्वारा और कब बनाया गया? वॉरेन हास्टिंग्स के द्वारा 1786 ईस्वी में इसका निर्माण हुआ। इसकी कुल क्षमता कितनी है? तो एक लाख चालीस हजार टन इसकी कुल क्षमता है। इसकी ऊंचाई कुल 125 मीटर है, चौड़ाई है और 29 मीटर ऊंचा है। तो ये है गोलघर। हालांकि अब यह दार्शनिक स्थल बनकर रह गया है, जहाँ पे बिहार से लेकर बिहार आने वाले भी और बिहार के बहुत सारे पर्यटक यहाँ पे घूमने आते हैं। तो यह है गोलघर। बढ़ते हैं हमारे अगले दार्शनिक स्थल की ओर, वह है विजय स्तंभ। विजय स्तंभ स्तंभ राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है। इसे सन चौदह सौ अड़तालीस, चौदह सौ अड़तालीस ईस्वी में राणा कुंभा द्वारा बनवाया गया था। इसकी ऊंचाई 122 फीट और 30 फीट ऊंची, जो कि 9 मंजिला इमारत है। इसे विष्णु स्तंभ के नाम से भी जाना जाता है। विजय स्तंभ राजस्थान पुलिस और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का भी चिन्ह है। क्या है? चिन्ह है। अब देखिए, विजय स्तंभ जब राणा कुंभा जब वहाँ के राजा थे तो उन्होंने उसने मुगल शासक औरंगजेब पर जब विजय प्राप्ति किए थे, मुगल शासक पे जब विजय प्राप्त किए थे, तो उसी खुशी में इन्होंने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। ठीक है, विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था जो कि विजय का प्रतीक है। तो प्रतियोगिता परीक्षा के दृष्टिकोण से देखते हैं कि यहाँ क्या-क्या क्वेश्चन आ सकते हैं। पहला क्वेश्चन, विजय स्तंभ कहाँ है? तो विजय स्तंभ राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में स्थित है। किसके द्वारा बनवाया गया था? तो राणा कुंभा के द्वारा इसे बनवाया गया था। अब देखिए राजस्थान बोर्ड वाले इसका इस पे देखिए नजर, राजस्थान पुलिस और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का चिन्ह क्या है? इसका चिन्ह है विजय स्तंभ।